सिक्सटी से ऊपर ऐसी कंट्रीज़ हैं, साठ से ऊपर ऐसे देश हैं जो इंडिया को वीज़ा फ्री एक्सेस देते हैं। ना ही ई वीज़ा की रिक्वायरमेंट है, ना ही स्टिकर वीज़ा की बाउंडेशन है, सिर्फ पासपोर्ट लेकर आप वहाँ पर जा सकते हैं। ये बात बिल्कुल सच है। इन बट उन साठ देशों में ज़्यादातर देश ऐसे हैं जो कैरेबियन आइलैंड कंट्रीज़ हैं, जहाँ पर पहुँचना ही बड़ा मुश्किल है। या तो आपको ट्रांजिट वीज़ा की फॉर्मेलिटी लेनी होगी, या फिर ओशियानिक कंट्रीज़ हैं या पैसिफिक ओशियन कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर वो इतनी ज़्यादा दूर हैं कि एयरफेयर ही बहुत महंगा पड़ जाता है और जाना भी मल्टीपल एंगल से होता है, डायरेक्ट फ्लाइट वहाँ पर भी नहीं है। उन कंट्रीज़ को फिलहाल इस लिस्ट में हम ऐड नहीं कर रहे। इस लिस्ट में ट्वेंटी फाइव ऐसी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ को ऐड किया जा रहा है जहाँ पर reasonable amount of Indian tourist हर साल जाते हैं। इस लिस्ट को शुरू करने से पहले मैं आपको एक इंस्ट्रक्शन और देना चाहता हूँ कि जब भी आप किसी देश में जाएं, हमेशा Immigration की तैयारी कर कर जाएं, चाहे आपके पास स्टिकर वीज़ा हो या ई वीज़ा हो या वीज़ा ऑन अराइवल लेने वाले हों या वीज़ा फ्री एक्सेस हो। Immigration अपने आप में एक इंपॉर्टेंट होता है। ये प्रोसेस पास करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी देश का Immigration कैसे क्लियर कर सकते हैं, इंक्लूडिंग हिंदी में कैसे कर सकते हैं, उसके ऊपर इस चैनल पर ढेरों इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। उन वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएंगे। इस वीडियो को देखने के बाद उन वीडियोस को आप एक्सेस करें। I am very much sure आपको Immigration पार करने में फिर दोबारा प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आइए इस लिस्ट को शुरू करते हैं। इस लिस्ट में सबसे पहली एंट्री है सर्बिया की। सर्बिया इस वक्त इंडिया में बहुत पॉपुलर है। सर्बिया यूरोप के अंदर आता है, यूरोपियन यूनियन में नहीं, ये यूरोप कॉन्टिनेंट में आता है, एक यूरोपियन कंट्री है। सर्बिया ने दो साल पहले अनाउंस किया था कि हम दो साल से भी ज़्यादा हो गए हैं कि हम इंडियंस को वीज़ा फ्री एक्सेस देते हैं और बहुत लोग वहाँ पर जाते भी हैं। अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग सर्बिया में जाके वापस नहीं आते हैं, इसलिए वहाँ का Immigration थोड़ा सा टफ है। इसलिए जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया, Immigration की आप तैयारी कर कर जाएँ ताकि टफ Immigration को भी आप कैसे पार कर सकते हैं। सर्बिया बहुत सुंदर देश है, मिडल ईस्ट के साथ भी डायरेक्टली कनेक्टेड है, इंडिया के साथ भी डायरेक्टली कनेक्टेड है। आप चाहें तो डायरेक्ट फ्लाइट सर्बिया की ले सकते हैं या वाया दुबई भी फ्लाइट ले सकते हैं या वाया कतर भी ले सकते हैं। तो सर्बिया उस लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट देश हो जाता है क्योंकि यूरोप के बिल्कुल हार्ट के पास हो गया। सेंट्रल यूरोप कह सकते हैं आप, या फिर ईस्टर्न यूरोप में आता है और सेंट्रल यूरोपियन के बिल्कुल एक्सेस में रहता है। सर्बिया बहुत ही सुंदर तो है ही और बहुत ही डेवलप्ड कंट्री भी है। वहाँ पर इंडियंस आपको बहुत मिलेंगे। वहाँ पे इंडियन डायस्पोरा धीरे धीरे फैल भी रहा है और इंडियन टूरिस्ट की वो फेवरेट डेस्टिनेशन बनता जा रहा है। सेकंड इस लिस्ट में कंट्री है अल्बेनिया। अल्बेनिया भी एक यूरोपियन कंट्री है, बट ये यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है। आप लोग सोच रहे होंगे अल्बेनिया हमें करना क्या है जाके। काफ़ी सारे लोग हैं जो सिर्फ टूरिस्ट के लिए भी जाते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर कोई इसलिए जाता है कि उसको शेंगन एरिया ही देखना है या फिर उसको तो फ्रांस जर्मनी भी देखना है। अगर आप पहले से फ्रांस जर्मनी ऐसे या स्विट्ज़रलैंड जैसे देशों को पहले ही Travel कर चुके हैं और आप यूरोप के कुछ ऐसे एरियाज़ को एक्सेस करना चाहते हैं जो आपने पहले नहीं किया, तो मैं आपको अल्बेनिया स्ट्रांगली सजेस्ट करूँगा। अल्बेनिया की Immigration टफ है। अल्बेनिया की Immigration भी इसीलिए टफ है जो रीज़न मैंने आपको पहले बताया। कई केसेस ऐसे देखे गए हैं कि लोग वहाँ से वापस नहीं आए हैं, जिसकी वजह से अल्बिया अल्बेनिया एक ऐसा देश है उसके पास ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं है, तो उसने सीधे अपनी Immigration को टफ कर दिया कि भाई मैं नहीं संभाल सकता इलीगल Immigration, तो अगर आपके ये हमारे क्राइटेरिया है हमारे देश में एंटर होने के, अगर आप ये पूरे करते हैं तो please you are more than welcome to come to us. इसलिए अल्बेनिया भी थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रहता है। अल्बेनिया बहुत सुंदर देश है, ग्रीस के साथ बॉर्डर शेयर करता है और अल्बेनिया की रिच हिस्ट्री है। आपने बहुत बार सुना होगा कि रोमन एम्पायर या ग्रीक एम्पायर, वहाँ पर अल्बेनिया से स्लेव्स को ट्रांसफ़र किया जाता था वहाँ के आर्किटेक्चर को बिल्ड करने के लिए। Albania historical point of view भी बहुत अच्छा देश है। आप अगर जाना चाहते हैं किसी ऐसे देश में जहाँ पर आप rich ancient European history access कर सकें तो अल्बेनिया मैं आपको सजेस्ट करूँगा। नेक्स्ट हमारी लिस्ट में है फीजी। फीजी एक आइलैंड कंट्री है। ये पैसिफिक ओशियन आइलैंड में आती है और फीजी के लिए भी फ़्लाइट का थोड़ा सा फ़ाइट रहता है। आपको डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं मिलेगी, वाया थाईलैंड मिल सकती है, वाया सिंगापुर मिल सकती है और इनफैक्ट ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड से तो उसके बहुत अच्छे कनेक्शन है ही। तो अगर आपके पास ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का वीज़ा है, ट्रांजिट वीज़ा है, तो वहाँ से भी आप जा सकते हैं। अदरवाइज़ आप थाईलैंड, मलेशिया, सिंगापुर से भी ट्रांजिट ले सकते हैं। फीजी में बहुत इंडियंस रहते हैं। In fact half of the population जो है वो इंडियन नेशनल्स की है। वहाँ पे फीजी से बहुत सारे लोगों ने माइग्रेट किया है न्यूजीलैंड के अंदर, कनाडा के अंदर और ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो आपको यहाँ पर जो इंडियन डायस्पोरा मिलेगा इन देशों में, सारा इंडिया से नहीं गया हुआ, वो फीजी से भी जाने वाले बहुत लोग हैं। फीजी में कोरोना से पहले it used to be one of the most uh, one of the most popular destination in uh, for honeymooners. Honeymooners Fiji में जाते थे, बहुत जाते थे। रिसेंटली कोरोना के बाद अब धीरे धीरे जैसे टूरिज्म जो है वो रिवाइव हो रहा है तो फीजी दोबारा से डिमांड में आ सकता है। तो आप अगर फीजी को कंसिडर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। फीजी के साथ और भी कंट्रीज़ को क्लब करेंगे तो आपका Travel और ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाएगा। नेक्स्ट है ईरान। अब ईरान काफ़ी सारे लोग नहीं जाना चाहते क्योंकि ईरान के ऊपर दुनिया भर के रिस्ट्रिक्शंस हैं। वो थोड़ा सा न्यूज़ में गलत पर्पज़ की वजह से आपने देखा होगा ईरान न्यूज़ में आ रहा है। फ़िलहाल वहाँ पे थोड़ी ट्रबल सम सिचुएशन है, तो अभी तो ईरान जाने की राय आपको कोई भी नहीं देगा। लेकिन ईरान एक्चुअल में इंडिया का बहुत अच्छा दोस्त है और रहा भी है। तो अगर आप ईरान जाना चाह रहे हैं, आपने बहुत Travel किया हुआ है बट मिडिल ईस्ट में आप नई कंट्रीज़ देखना चाह रहे हैं, तो ईरान को आप कंसिडर कर सकते हैं। ईरान सेफ़ है अगर वहाँ पे एक ऑथराइज्ड Travel कंपनी के साथ अगर आप Travel करते हैं तो, यानी आप वहाँ पे बैक पैकर बन के ना जाएं ईरान के अंदर। पहले से ही कोई ऑथराइज्ड ईरानियन Travel कंपनी से पैकेजेस वगैरह अपने बुक कराएं और उनकी सर्विसेज एडवांस में बुक करा के तभी वहाँ पर Travel करें। ये कैसे कर सकते हैं? अगर इंडिया में आपके कोई Travel एजेंट है उनकी हेल्प ले सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा टाइम आपको रिसर्च करना होगा इंटरनेट पे, तब भी कर सकते हैं। अगर आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं इसमें, हम भी आपकी इसमें हेल्प कर सकते हैं। ईरान एक्चुअल में बहुत सुंदर देश है, बहुत बड़ा देश है और बहुत सुंदर भी है। हिस्टोरिकली तो पर्शियन एम्पायर आप जानते ही हैं कितना फेमस रहा है। तो Iran used to be called as Persia. अपने पुराने दिनों में ईरान का नाम पर्शिया होता था। तो हमारे कंट्री से में भी आपको पारसी लोग दिखेंगे, उनको भी पर्शिया से ही वो नाम मिला हुआ है, वो भी ईरान से ही एक टाइम से आए थे। तो ईरान एक्चुअल में बहुत ब्यूटीफुल कंट्री है और इंडिया के साथ बहुत नाइसली कनेक्टेड भी है। नेक्स्ट है जॉर्डन। जॉर्डन भी एक अनदर मिडिल ईस्टर्न कंट्री है, लेकिन Jordan is not yet another Middle Eastern country. आप जॉर्डन को सीरिया या बाकी कंट्रीज़ के साथ कोलैब ना करें। जॉर्डन बेसिकली मिडिल ईस्ट का गोवा है, वो पार्टी कैपिटल है, वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर मिलेगा। जॉर्डेनियन लोग काफ़ी हॉस्पिटेबल होते हैं। वहाँ पर जाके आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं फील होगा कि आप किसी डिस्टर्ब्ड एरिया में आए हैं। कोई ऐसा नहीं है कि वॉर सिचुएशन सीरिया में थी या इराक में थी तो जॉर्डन भी अच्छा एरिया नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मिडिल ईस्ट में है और बहुत सुंदर भी है, बहुत पीसफुल भी है। जॉर्डन से भी नाइसली कनेक्टेड इंडियन फ़्लाइट्स, वहाँ पे वीज़ा की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप वहाँ पर जाके Travel कर सकते हैं। बट जैसा मैंने पहले आपको समझाया था, इट इज़ मोर प्रेफर्ड कि आप वहाँ पे बैक बैक पैकर बन के ना जाएँ, अपनी एडवांस में booking करा कर जाएँ ताकि आपको लास्ट मोमेंट पे कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट है ओमान। ओमान आप जानती हैं अरब में आता है। ओमान भी बहुत पीसफुल कंट्री है। ओमान में अगर आप जाना चाहते हैं बिल्कुल जा सकते हैं। काफ़ी सारे लोग जो हैं ओमान को क्लब करते हैं दुबई के साथ, शारजाह के साथ या अबू धाबी के साथ। तो आप अगर चाहें तो ओमान को इन countries के साथ भी क्लब करके ओमान Travel कर सकते हैं। इंडिया और ओमान का बहुत ही नाइसली कनेक्शन है। ओमान के लिए भी आपको वीज़ा की ऐसा कोई बहुत स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट्स नहीं है, बट Immigration वहाँ पर भी आपसे पूछताछ कर सकता है, तो उसकी तैयारी आप पहले से करके जाएँ। नेक्स्ट है कतर। कतार, कतर, जो भी आप कह सकते हैं। जी हाँ, कतर के लिए भी यही प्रोविज़न है कि वहाँ वीज़ा की रिक्वायरमेंट नहीं होती। बट देखिए कतर में ऑल टुगेदर डिफरेंट एस्पेक्ट है। कतर में बहुत सारे लोगों को Immigration में प्रॉब्लम आई है। Qatar basically visa free access आपको देगा। वहाँ पर अगर आप जाना चाहते हैं कुछ दिनों के लिए ही आपको वो वीज़ा फ्री एक्सेस देगा। आपको ध्यान क्या रखना होगा कि आपकी फ़्लाइट रिटर्न बुक हो, होटल वगैरह सारे प्री बुकड हो पहले से ही, आपकी Travel आइटनरी अच्छे से बनी हुई हो, और सिर्फ कतर जाके वापस आना ये ठीक नहीं होता। मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप जब भी किसी ऐसी कंट्री में जाते हैं जहाँ पे Immigration टफ होता है तो वहाँ पे आसपास के देशों को भी क्लब करके जाएँ। जैसे मान लीजिए अगर आप दुबई साथ में कतर के क्लब कर देते हैं तो ज़्यादा बेटर हो जाता है, और दुबई का वीज़ा आप साथ में अटैच करके रखें, और फिर कतर की Immigration में आपको प्रॉब्लम आने की संभावनाएँ कम हो जाती हैं। कतर और इंडिया के रिलेशन शुरू से ही बहुत अच्छे रहे हैं, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, और कतर के अंदर आपको बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ इंडियन दिखेंगे जो वहाँ पे वर्किंग क्लास है वो इंडियन से भरी पड़ी है। तो कतर भी लोग बहुत ज़्यादा Travel करने के लिए जाते हैं। कतर एक मेट्रोपॉलिटन की तरफ भर गया है, ये कोई पुरानी अरेबियन कंट्री नहीं रह गया है। आप वहाँ पर जाएंगे आपको ऐसा लगेगा वाकई कतर कई साल आगे चल रहा है। नेक्स्ट है जमैका। जमैका एक कैरेबियन आइलैंड कंट्री है। जी, कैरेबियन आइलैंड कंट्री होने की वजह से फ़्लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम जमैका में आ सकती है, बट इस लिस्ट में जमैका का नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि इंडिया के अंदर जमैका एक्चुअल में काफ़ी पॉपुलर है। जमैका के लिए अनफॉर्चुनेटली डायरेक्ट फ्लाइट आपको इंडिया से फॉर द टाइम बीइंग नहीं मिलेगी। कोरोना से पहले कुछ कनेक्शंस थे जो डायरेक्ट एक्सेसिबल थे, बट अभी नहीं है। आने वाले टाइम में हो सकता है वो रिज्यूम हो जाएं, या फिर बाय द टाइम आप ये वीडियो देखें तब तक वो रिज्यूम हो जाए तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। जमैका बहुत ज़्यादा पॉपुलर तो नहीं है इंडिया में, बट फिर भी reasonable amount of Indian travellers Jamaica में हर साल जाकर Travel करते हैं, विजिट करते हैं। जमैका को लोग खासतौर से यूएस के साथ क्लब करते हैं या कनाडा के साथ या मैक्सिको के साथ क्लब करते हैं, क्योंकि तब वहाँ पे Travel करना बड़ा ही ईजी हो जाता है।
कैरेबियन आइलैंड के टूर्स में भी जमैका का हमेशा आपको नाम मिलेगा। कैरेबियन आइलैंड के जब भी टूर निकलते हैं जमैका में वहाँ पे स्पेशल एंट्री होती होती है। जमैका इंडियन नेशनल्स के लिए कोई वीज़ा की बाउंडेशन नहीं रखता, बट आपको थोड़ा सा फ्लाइट पे रिसर्च करना होगा क्योंकि ज़्यादातर कनेक्शन इसके वाया कनेक्शन हैं जहाँ पे ट्रांजिट वीज़ा की रिक्वायरमेंट हो सकती है। नेक्स्ट है Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago India में बहुत ही पॉपुलर है। उस एरिया का सबसे पॉपुलर अगर कोई डेस्टिनेशन है वो त्रिनिदाद एंड टोबैगो है। उसके काफ़ी सारे रीज़न हैं। सबसे पहले तो जो वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम है उसमें त्रिनिदाद का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है, तो वहाँ से बहुत बड़े बड़े लेजेंड वेस्ट इंडियन क्रिकेटर्स आए हैं और वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम इंडिया में बड़ी पॉपुलर रही है। एक टाइम पे बहुत स्ट्रॉन्ग होती थी, अभी भी स्ट्रॉन्ग है, बट एक टाइम पे जब ये अपनी पीक पे थी तब इंडिया में बहुत ही फेमस होती थी और बहुत सारे प्लेयर्स त्रिनिदाद से और टोबैगो से आते थे। काफ़ी सारे इंडियंस वहाँ पर हर साल जाते हैं। आप वहाँ पर जाइए, आपको वहाँ पे इंडियन कल्चरल हेरिटेज के इतने सारी चीज़ें मिलेंगी, आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आप ऐसी कंट्री में आए हैं। आपको ऐसा लगेगा यहाँ पर तो पता नहीं पहले से ही कब से इंडियंस रह रहे हैं, और एक्चुअल में जब ये ब्रिटिश कॉलोनी होता था तब से इंडियंस वहाँ पर रह रहे हैं और वहाँ पर पॉलिटिकली और सोशली और कल्चरली बहुत ही ज़्यादा लोकल पॉपुलेशन के साथ वो मर्ज हो चुके हैं। तो आपको देखने में बड़ा फैसिनेशन सा लगेगा और अगर आप कैरेबियन आइलैंड में जाना चाह रहे हैं तो त्रिनिदाद टोबैगो को उसमें ज़रूर ऐड कीजिए। नेक्स्ट इस लिस्ट में कंबोडिया। कंबोडिया में भी वीज़ा की ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आप वहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल भी ले सकते हैं या फिर बॉर्डर क्रॉस करते हैं जब आप, तब भी आप वहाँ पे कंबोडिया में वीज़ा ले सकते हैं। एडवांस में भी स्टिकर वीज़ा मिलता है, यानी हर चीज़ में कंबोडिया अवेलेबल है। यानी आप एडवांस में भी स्टिकर ले सकते हैं या बॉर्डर पर जाके वीज़ा ऑन अराइवल भी ले सकते हैं। कंबोडिया भी इंडिया के अंदर काफ़ी पॉपुलर है। कल्चरली तो कंबोडिया को एंशंट इंडिया भी कहा जाता है क्योंकि कंबोडिया की जो सबसे बड़ी पहचान है एंकोर वाट, जो वहाँ का टेम्पल है, जो उनके फ्लैग पे भी है, वो वहाँ की जो एंशंट इंडियन कनेक्शन को दर्शाता है। किस तरीके से इस टेम्पल को बनाया गया था, ये सबसे बड़ा रिलीजियस टेम्पल है पूरे वर्ल्ड में। इसको बहुत साल पहले बनाया गया था। ये हिंदू और बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर को डिफाइन करता है। इसको भगवान विष्णु के लिए बनाया गया था। तो एक्चुअल में एंकोर वाट और इंडियन कनेक्शन यहीं से आपको पता चल जाएगा। बहुत large amount of Indians actual में कंबोडिया विजिट करते हैं। कंबोडिया जाना बहुत ही आसान है और कंबोडिया बहुत सस्ता देश भी है, आपके ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे। तो अगर आप थाईलैंड या मलेशिया के साथ किसी कंट्री को क्लब करना चाहते हैं तो कंबोडिया को कंसीडर कर सकते हैं। नेक्स्ट है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया अब ओपन हो चुका है। इंडोनेशिया में वीज़ा ऑन अराइवल बहुत आसानी से मिल जाता है। इंडोनेशिया की जो सबसे पॉपुलर डेस्टिनेशन इंडिया के अंदर है वो बाली। बाली इंडोनेशिया का गोवा है या फिर आप समझ लीजिए लास वेगस है। इंडोनेशियंस भी अगर हॉलीडे मनाने जाते हैं तो भी बाली जाते हैं, ऑस्ट्रेलियंस जाते हैं इंडोनेशिया के अंदर तो भी बाली जाते हैं। इनफैक्ट बाली के अंदर majority of the club owners बाहर के ही लोग हैं या शेयर होल्डर्स हैं। तो ऑस्ट्रेलियंस भी बहुत लार्ज नंबर पे जाते हैं, वेस्ट के लोग भी बहुत लार्ज नंबर पे जाते हैं और इंडियंस की तो ये one of the most favourite destination होती थी और अभी भी है। तो इंडोनेशिया का सिंस अब टूरिज्म रिज्यूम हो चुका है, बाली की फ़्लाइट्स रिज्यूम हो चुकी है, तो बाली में जा सकते हैं, बहुत ही आसानी से वहाँ वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हैं। फ़्लाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे पैसे भी नहीं लगते, रीजनेबल कॉस्ट में आपको बाली का Travel मिल सकता है। नेक्स्ट है श्रीलंका। श्रीलंका वहाँ पे पहुँचते ही आपको वीज़ा मिल सकता है। एडवांस में वीज़ा ऑन अराइवल भी लेकर, एडवांस में ई वीज़ा लेकर भी जा सकते हैं। श्रीलंका में अभी आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, कुछ टाइम तक रहा था जब वहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस हुई थी। सिचुएशन इज़ वेरी नॉर्मल, वहाँ पे कोई वायलेंस नहीं है। श्रीलंकन्स बहुत ही एजुकेटेड लोग होते हैं। वहाँ पर आप जाइए, आपको बिल्कुल भी डिस्क्रिमिनेशन ऐसा नहीं होगा कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है घूमने फिरने में या वहाँ लूट खसोट मची हुई, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर रहता है, बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है और एक्चुअल में ब्यूटीफुल भी बहुत है। और इंडिया के साथ तो श्रीलंका की हिस्ट्री किसी को बताने की ज़रूरत भी नहीं है, तो डेफिनेटली अगर आप श्रीलंका नहीं गए हैं तो उसको ज़रूर प्लान करें। इसके बाद आ जाता है नेपाल। ऑफ कोर्स नेपाल को तो हम सेकंड कंट्री भी नहीं चूज़ करते, ऐसा ही लगता है हमारे इंडिया का हिस्सा है। नेपाल और इंडिया आपस में इतने स्ट्रांगली मर्ज है कि इन दोनों को एक दूसरे के देश में जाने के लिए पासपोर्ट तक की रिक्वायरमेंट नहीं है, वीज़ा तो छोड़िए। तो अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है तो उसके बिहाफ पे भी आप वहाँ पर जा सकते हैं। नेपाल सबसे जैसा होता है कि अगर हम इंटरनेशनल टूरिज़्म की बात करें कि भाई इंडिया से इंडियंस कहाँ घूमना पसंद करते हैं, तो नेपाल उस लिस्ट में नंबर वन या टू पे डेफिनेटली होता ही होता है। तो अगर आप नेपाल नहीं गए हैं तो आने वाले टाइम में आप अपना नेपाल का Travel प्लान कर सकते हैं। नेपाल पूरी तरीके से सेफ़ है, रिज्यूम हो चुका है, फ़्लाइट्स और होटल्स आराम से अवेलेबल हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट है मकाऊ। मकाऊ एक अलग से कंट्री तो नहीं है, एक स्पेशल एरिया है, मतलब आप ऑटोनोमस एरिया है चाइना का। बट मकाऊ के लिए भी इंडियन सिटीजन्स को कोई भी वीज़ा की रिक्वायरमेंट नहीं है, अभी भी नहीं है। हालांकि वहाँ पे हांगकांग और मकाऊ में सिचुएशन थोड़ी सी बदल गई है, हांगकांग चाइना ने पूरा रिक्लेम कर दिया है, बट वहाँ का टूरिज़्म अभी पूरी तरीके से ओपन नहीं हुआ है। तो मैं अभी तो आपको राय नहीं दे रहा जाने की, बट आने वाले समय में आप मकाऊ को भी लिस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है म्यांमार। म्यांमार यानी बर्मा, बर्मा भी कह सकते हैं, पुराने टाइम में से बर्मा भी कहा जाता था, म्यांमार प्रेजेंट टाइम में है। बट अभी म्यांमार आप जाने का ना सोचें, वहाँ पे थोड़े से पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहे हैं। कुछ टाइम में जब वहाँ पे स्टेबिलिटी आ जाएगी तो आप म्यांमार भी अपने Travel के लिए कंसिडर कर सकते हैं। बहुत ही सस्ता देश है और फ़्लाइट वगैरह काफ़ी ईजिली अवेलेबल है, होटल्स एक्सपेंसिव नहीं है, आप थोड़े से बजट में वहाँ पर बहुत अच्छा Travel कर सकते हैं। नेक्स्ट है थाईलैंड। थाईलैंड को तो इंट्रोडक्शन की भी ज़रूरत नहीं है। अगर जैसे मैंने नेपाल और श्रीलंका के बारे में बताया तो उसी लिस्ट में आप थाईलैंड को भी ऐड कर दीजिए, जहाँ पर इंडियंस को सबसे पहले Travel करना होता है, थाईलैंड का सबसे पहले नाम आता है। थाईलैंड के लिए फ़्लाइट्स, होटल्स, वीज़ा में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हाँ, वीज़ा ऑन अराइवल लेते वक्त आपके पास रिटर्न टिकट्स, होटल्स वगैरह और थोड़ा बहुत कैश होना चाहिए, जो कि कॉमन सेंस वाली बात है। कोई भी वहाँ Travel करने जाएगा तो फ़्लाइट, होटल वगैरह सारी बुकिंग तो लेकर ही जाएगा, तो वहाँ पर आपसे Immigration अथॉरिटीज़ ये चीज़ मांग सकती हैं, तब आपके पास होने चाहिए और आपको प्रेजेंट करना होगा। थाईलैंड बहुत ही वर्सेटाइल कंट्री है, बड़ा देश है, छोटे छोटे आइलैंड्स बहुत सारे हैं वहाँ पे और बहुत ही पीसफुल कंट्री है और टूरिज़्म के लिहाज से सिर्फ इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में फेमस है। तो अभी अगर आप थाईलैंड नहीं गए हैं और जाना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली इसको आने वाले टाइम में कंसीडर कर सकते हैं। आपको साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ के बारे में जान लेते हैं। बोलीविया, बोलीविया एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, ये भी visa free access Indian citizens को देती है। बोलीविया का नाम मैंने सिर्फ इसलिए लिया है क्योंकि साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में कुछ ही देश हैं जो visa free access Indian citizens को देते हैं। बोलीविया उनमें से एक है। बोलीविया में आपको डायरेक्ट फ्लाइट्स कनेक्शंस नहीं मिलेंगे, आपको ज़्यादातर फ्लाइट मिडिल ईस्ट के थ्रू या टर्की के थ्रू मिलेगी, उसके बाद आपको यूके और यूएस के लिए थ्रू मिलेगी, बट वहाँ के लिए वीज़ा आपको चाहिए होता है। बट अगर आप मिडिल ईस्ट का सेक्टर को यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको वीज़ा मिलने की कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी। और अगर आप बोलिविया जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली जा सकते हैं, क्योंकि क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ जो थोड़ी सी ऑफ टॉपिक है। काफ़ी सारे लोग बोलिविया को ये सोच कर भी जाते हैं कि हम वहाँ से इन्फिल्ट्रेट करेंगे किसी दूसरे देश में। ये प्रैक्टिस बहुत ही गलत है, मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। बोलिवियन गवर्नमेंट ऐसी चीज़ों के ख़िलाफ़ बहुत सख्त है और वहाँ पर सीरियसली क्राइम भी फैलता है इन चीज़ों से। वहाँ पे क्रिमिनल एक्टिविटीज़ इन चीज़ों में इक्वली इन्वॉल्व है, तो आप बिल्कुल भी ऐसा ना करें। सिर्फ घूमने फिरने के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो कंसिडर करें, बाकी किसी पर्पज़ के लिए बोलिविया को आप कंसिडर ना करें। और फ़्लाइट्स वगैरह वहाँ पे थोड़ी सी इस वक्त एक्सपेंसिव चल रही हैं, क्योंकि कोरोना के बाद कुछ लिमिटेड फ़्लाइट्स ही ओपन हुई हैं। फुल फ्लैश फ़्लाइट्स ओपन होने में अभी भी थोड़ा सा समय लगेगा। जैसे जैसे धीरे धीरे टूरिज्म रिवाइव कर रहा है, ऑलमोस्ट 60-70% टूरिज्म रिवाइव कर चुका है, 20-30-40% जितना बचा है वो आने वाले दिनों में कर भी लेगा। इसके बाद एक अनदर अमेरिकन कंट्री है जो इंडिया को वीज़ा फ्री एक्सेस देती है, वो है एल सल्वाडोर। जब पिछली बार हमने इन्फॉर्मेशन अपलोड करी थी अमेरिका में कौन कौन से देश है जो वीज़ा फ्री एक्सेस देते हैं, उसमें एल सल्वाडोर के बारे में हमने बताया था। मैं आप छोटा सा आपको फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। एल सल्वाडोर में भी आपको फ़्लाइट के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी, डायरेक्ट फ़्लाइट्स वहाँ पे नहीं है, ज़्यादातर वाया फ़्लाइट्स हैं और यहाँ पर आपको ट्रांजिट वीज़ा की रिक्वायरमेंट हो सकती है। एल सल्वाडोर एक्चुअल में आज भी बहुत आप कह सकते हैं, नाम कह लीजिए बदनाम कह लीजिए, वहाँ पे इन्फिल्ट्रेशन का वो हॉटबेड है। एल सल्वाडोर से मैक्सिको, मैक्सिको से अगेन दूसरे देशों में इन्फिल्ट्रेट करने के लिए उसको यूज़ किया जाता है। तो मैं आपको ऐसी कोई रिकमेंडेशन कभी कतई बिल्कुल नहीं दूंगा। आप कभी भी ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व ना होए जिससे आप आगे जाके आपको नुकसान हो जाए, क्योंकि एल सल्वाडोर में ये क्रिमिनल एलिमेंट्स ये इसमें इंक्लूड हो चुके हैं, तो अब ये इतना सेफ प्रोसेस नहीं रहा, तो मैं आपको बिल्कुल नहीं ये रिकमेंड करूँगा। हाँ, बट टूरिज़्म के लिहाज से एल सल्वाडोर को आप डेफिनेटली अपनी आइटनरी में ऐड कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे एल एल सल्वाडोर में भी आप बैक पैकर बन के ना जाएँ। आप ये ना सोचें वहीं जाके मैं सारी बुकिंग करा लूँगा। हो सकता है आपके पास पहले से शेंगन यूके या यूएस वीज़ा हो और आपको लगता है कि वहीं जाके मैं खुद ही बुक करा लूँगा। नो, आप पहले से अपनी पूरी एडवांस बुकिंग करके जाएँ, वहाँ के किसी लाइसेंस ट्रैवल एजेंट्स की सर्विसेज पहले से बुक करके जाएँ ताकि आपको वहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट है इथियोपिया। इथियोपिया आ जाता है अफ्रीका में। अब अफ्रीका की कुछ कंट्रीज़ हैं, इथियोपिया उनमें से एक है। इथियोपिया भी इंडिया को वीज़ा फ्री एक्सेस देता है, फ़्लाइट्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगी। इतनी ज़्यादा फ्रीक्वेंट फ़्लाइट्स नहीं है but connections are there. Ethiopia बिल्कुल भी महंगा देश नहीं है, अफ्रीका का ऐसा देश है जो कल्चरली बहुत रिच है। तो इथियोपिया अगर आप जाना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि मैं जाऊं या ना जाऊं, तो सिर्फ इथियोपिया ना जाएं, इथियोपिया को किसी एक दो कंट्रीज़ के साथ क्लब करके जाएं। उससे इथियोपिया जाने का आपको और ज़्यादा मज़ा होगा, क्योंकि वहाँ की फ़्लाइट्स अब इतनी चीप नहीं रही हैं जो कोरोना से पहले थी, थोड़ी सी एक्सपेंसिव हैं। Hotels however are very cheap, और वहाँ पर जो डेस्टिनेशंस हैं जो टूरिज़्म के लिए फेमस हैं सिर्फ उन्हीं को ऐड करिए, कोई ऑफ लोडिंग डेस्टिनेशन उस पर ऐड ना करें। Otherwise Ethiopia is very much safe अगर आप पहले से प्री प्लान करके जाते हैं और Immigration की तैयारी करके जाते हैं। नेक्स्ट है मदागास्कर। मदागास्कर आपने मूवीज़ में भी सुना होगा, बहुत हॉलीवुड मूवीज़ वहाँ पे शूट होती हैं। मदागास्कर थोड़ा सा इतना कुछ पॉपुलर होने के बाद भी इकोनॉमिकली बड़ा बैकवर्ड देश है। बहुत वहाँ पे आपको हंगर इंडेक्स में दिखेगा, बड़ी प्रॉब्लम रहती है। बहुत ही बड़ा आइलैंड है, बहुत ही बड़ा आइलैंड है।
और बहुत ही सुंदर भी है। वहाँ पे नेशनल ज्योग्राफिक, डिस्कवरी चैनल वाले हमेशा घुसे रहते हैं, ठीक है। तो मदागास्कर को भी आप अपनी आइटनरी में ऐड कर सकते हैं। मदागास्कर को ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि आप दूसरी कंट्रीज़ के साथ क्लब करके ऐड करें। अकेले मदागास्कर को ऐड करेंगे आप करने को कर सकते हैं, लेकिन अगर मल्टीपल कंट्रीज़ के थ्रू ऐड करेंगे तो आपको इकोनॉमिकल पड़ेगा। नेक्स्ट है मॉरिशस। मॉरिशस जैसे कि इंडियन डायस्पोरा की बात करें तो मॉरिशस भी बहुत फेमस है। मॉरिशस में भी इंडियंस बहुत लार्ज क्वांटिटी में रहते हैं। वहाँ पे आपको दिखेगा almost half of the population या फोर्टी परसेंट पॉपुलेशन वहाँ की इंडियन डायस्पोरा से है, इंडियन ओरिजिन है। तो मॉरिशस में भी आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। वहाँ के लोग आराम से हिंदी भी समझते हैं, फ़्लाइट कनेक्शंस भी आसानी से अवेलेबल हैं, वीज़ा फ्री एक्सेस है। बट हाँ, वहाँ पे आपको कोविड के केसेस में हो सकता है क्वारंटीन फेस करना पड़ सकता है सेवन डेज़ का या टेन डेज़ का, जो आने वाले दिनों में हट भी गया है। काफ़ी सारे अभी पिछले कुछ दिनों में हट भी गया है और कुछ कंडीशंस में अभी भी लॉन्ग टर्म वीज़ाज में क्वारंटीन कई लोगों को फेस करना पड़ा है। But I am very much sure आने वाले दिनों में वो भी हट जाएगा। तो अगर आप मॉरिशस कंसिडर कर रहे हैं आने वाले टाइम में तो डेफिनेटली कंसिडर कीजिए। मॉरिशस उसी लीग में पड़ता है जिस लीग में थाईलैंड आ जाता है या श्रीलंका आ जाता है। मॉरिशस भी उसी लीग में ही है। थाईलैंड हो गया, श्रीलंका हो गया, दुबई हो गया, मॉरिशस हो गया, यही तो पॉपुलर डेस्टिनेशन है जो इंडिया सबसे पहले एक्सप्लोर करते हैं, इंडिया के सिटीजन्स। तो मॉरिशस डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हैं। इसी लिस्ट में ऐड किया गया है सेशेल्स को। सेशेल्स भी एक अनदर आइलैंड कंट्री है, मॉरिशस से नॉर्थ वेस्ट में पड़ती है। आप देखेंगे इंडियन ओशंस में ही आती है। सेशेल्स के साथ भी इंडिया का कनेक्शन बहुत नाइस है और कोरोना से पहले यानी 18-19 में तो बहुत huge amount of Indian citizen Seychelles में Travel करने गए थे। तो सेशेल्स ने अपने, जिसे कहते हैं ना कि अपने टूरिज्म गेट इंडिया के लिए जैसे ही खोले तो वहाँ इंडियंस ने Travel करना शुरू कर दिया। बहुत ही अच्छा ट्रॉपिकल आइलैंड है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट रहता है, बहुत ही सुंदर है देखने में और डेफिनेटली अगर आप उसे मॉरिशस के साथ क्लब करेंगे तो और भी अच्छा हो जाएगा और कर सकते हैं। Flight connections are nicely available. Next है टंजानिया। हालांकि टंजानिया इंडिया में बहुत ज़्यादा फेमस तो नहीं है, बट फिर भी कुछ ट्रैवलर हैं इंडिया से जो हर साल वहाँ पे विजिट करते हैं। टंजानिया में आपने देखा होगा, जैसे आप डिस्कवरी चैनल देखते हैं, नेशनल ज्योग्राफिक देखते हैं ना, कि वो आप देखते हैं शेर शिकार कर रहे हैं, ये वो बड़े-बड़े घास के मैदान होते हैं, वो चीज़ें देखने को मिलेगी आपको टंजानिया में। वहाँ पे सफारी पार्क्स आपको देखने को मिलेंगे। टंजानिया उसके लिए भी काफ़ी फेमस है। बहुत ही बड़ी शोर लाइन है, काफ़ी बीचेस हैं, ब्यूटीफुल बीचेस भी हैं, बहुत अच्छा देश है और टूरिज़्म के लिहाज से इंडिया में इतना फेमस नहीं है बट इंटरनेशनली ये काफ़ी फेमस भी है। तो आप टंजानिया को अफ्रीका के अलग कंट्रीज़ के साथ एक क्लब करके मल्टी कंट्री टूर में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है ट्यूनीशिया। ट्यूनीशिया एक नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है। आप ये देखिए कि मेडिटेरेनियन सी जो है, यानी यूरोप और अफ्रीका के बीच में जो समुंदर है, उसमें अफ्रीका में बिल्कुल टॉप पे ट्यूनीशिया आपको देखने को मिलेगा। हाँ, ये नॉर्थ अफ्रीका में ज़रूर है, बट आप अगर वहाँ पर जाएंगे तो आपको, आप ये खुद ऑब्जर्व करेंगे कि ट्यूनीशिया बाकी अफ्रीकन कंट्रीज़ की तरह नहीं है या बाकी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ की तरह नहीं है। बट जैसे मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ डेवलप हो रही हैं, हम यूएई की बात करें, सऊदी में रिफॉर्म्स आ रहे हैं, या जॉर्डन या लेबनान की बात करें, उसी लीग में आप ट्यूनीशिया को रख सकते हैं। बहुत ही आ, मतलब एजुकेटेड क्लास वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। वहाँ के लोग भी काफ़ी हद तक इंडियंस से रिजेंबल भी करते हुए दिखेंगे आपको। कल्चरली भी उनको इंडियन मूवीज़ का बड़ा शौक़ है, आपको वहाँ पर जाके इंडियन मूवीज़ आराम से आ, मिलेगी आपको। म्यूज़िक शॉप में इंडियन गाने भी दिख सकते हैं और बहुत ही हॉस्पिटेबल लोग हैं, बहुत ही पढ़े लिखे लोग हैं और काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट है, बहुत ही सुंदर देश भी है। वीज़ा फ्री एक्सेस देता है, फ़्लाइट वगैरह के कनेक्शन आर इजीली अवेलेबल। लोग ट्यूनीशिया को आमतौर पे इजिप्ट के साथ भी क्लब करते हैं, मोरक्को के साथ भी क्लब करते हैं। तो अगर आप ऐसा करना चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, हाँ, बट इजिप्ट और मोरक्को इनके आपको अलग से वीज़ा लेने पड़ेंगे। अदरवाइज़ अगर आप चाहें तो ट्यूनीशिया को वैसे भी इंडिपेंडेंटली भी Travel कर सकते हैं। और लास्ट इस लिस्ट में जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे इंडिया को वीज़ा फ्री एक्सेस देता है। जिम्बाब्वे पॉलिटिकली इकोनॉमिकली बड़ा स्ट्रगल किया है जिम्बाब्वे ने पिछले कुछ सालों में, और अभी क्रिकेट में भी काफ़ी फेमस है। अगर आप नाइन्टीज़ में जाएँ या अर्ली टू थाउजेंड में जाएँ तो जिम्बाब्वे की क्रिकेट टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी होती थी। वो बीच में थोड़ा सा इनके पास डिस्टर्बेंस रही थी, उसकी वजह से वहाँ पे थोड़ा सा हुआ था प्रॉब्लम और टूरिज़्म भी बैकफुट पे चला गया था। बट अब जैसे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थोड़ी सी वहाँ पे वापस आई है तो Travel एंड टूरिज़्म वापस रिज्यूम हो रहा है। इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा टूरिस्ट नहीं है जो इस जिम्बाब्वे में जाएं, बट एक जैसा मैंने बताया बाकी देशों में जैसे जो होता है थोड़े बहुत ट्रैवलर्स हर देश में ज़रूर जाते हैं, ऐसे जिम्बाब्वे में भी जाते हैं। तो अगर आप जिम्बाब्वे को टंजानिया या ट्यूनीशिया के साथ क्लब करना चाहते हैं, कीनिया या साउथ अफ्रीका के साथ क्लब करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। तो ये थे वो सारे देश जो मैं आपको बता रहा था इस लिस्ट में है। ओवरऑल जो पूरी लिस्ट है वो सिक्सटी प्लस की है। पूरी लिस्ट के साथ भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए डेफिनेटली आप कमेंट करें, उसको भी हम अपलोड करेंगे। इन सारे देशों में अगर आपको कोई भी Travel असिस्टेंस चाहिए हो तो आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Otherwise direct booking are easily available. मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। बाय बाय।